नव वर्ष 2024 में बदल जाएगी आपकी किस्मत। सेहत और व्यापार को लेकर हो जाए सतर्क। नहीं रखा ध्यान तो टूट सकते हैं रिश्ते। अगर अपना लिया ये उपाय तो ज़िंदगी हो सकती है खुशहाल। अपने नाम के पहले अक्षर से जाने अपनी कहानी। आचार्य राकेश चतुर्वेदी की जुबानी। सिर्फ़ NMF News पर। हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारी चैनल NMF News पे। मैं हूं आपके साथ Sapna Danu और मेरे साथ है आचार्य राकेश चतुर्वेदी जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे चैनल में।
नमस्कार सपना जी, नमस्कार दर्शकों, आप सभी को सादर वंदन, सादर नमस्कार आप सब।
NMF News के इस खास एपिसोड में आज हम बात करेंगे एस और T नाम अक्षर वालों के लिए। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया, यदि आपको अपनी रियल डेट ऑफ बर्थ नहीं पता या फिर आपको अपनी कुंडली नहीं पता, अपनी राशि नहीं पता, ऐसे में अल्फाबेट्स आपकी सहायता करते हैं। और इसी कड़ी में आज हम बात करने जा रहे हैं एस और T, जैसा कि मैंने आपको बताया। और सबसे पहले शुरुआत करेंगे स्वभाव को लेके। आने वाले नव वर्ष 2024 में जो है एस और T नाम वालों के लिए जो है कैसा कुछ रहने वाला है, ये नव वर्ष कैसा स्वभाव इनका दिखने वाला है।
बिल्कुल सपना जी, सबसे पहले आप सभी को NMF News के सभी दर्शकों को नव वर्ष की अनंत शुभकामनाएं। आपका नव वर्ष मंगलमय हो। सपना जी, बहुत अच्छा प्रश्न लिया है आपने, क्योंकि सभी लोगों को अपनी कुंडली नहीं पता होता है, राशि नहीं पता होती है, लग्न नहीं पता होता है, तो उनके लिए वो सोचते हैं कि मेरे पास क्या विकल्प है देखने का।
जी। नहीं पता रहता है। जी। जी।
और क्योंकि पूरा यूट्यूब भरा पड़ा है राशियों से, हर कोई राशियों का डाल रहा है, तो ऐसे में आप जाने अपने नाम अक्षर से।
<laughs> जी। हम्म।
एस अक्षर वालों के लिए सबसे पहले सपना जी बात करते हैं।
जी।
एस अक्षर जो है वह सूर्य और शुक्र के प्रभाव का है अक्षर।
हम्म।
एस अक्षर वालों के लिए देखा गया है कि यह लोग एक हठी स्वभाव के होते हैं, हठ भी ऐसा कि कुछ करने का, कुछ कर गुजरने का।
जी। जी। हम्म।
अब उस हठ के साथ साथ क्योंकि शुक्र का प्रभाव आ गया तो मन से चंचल होते हैं, बचपना इनके अंदर होता है और साथ ही साथ लेविश लाइफ जीने की भी इच्छा होती है, क्योंकि सूर्य शुक्र दोनों का प्रभाव आ गया तो यह इस तरीके का प्रभाव इनके आता है।
जी। हम्म।
लेकिन 2024 शनि का वर्ष है और शनि का अंक आठ का अंक आने से और यहाँ पर विशेष रूप से सूर्य और शुक्र का प्रभाव आने से पिता पुत्र और साथ ही साथ शुक्र के साथ शनि का अच्छा संबंध है, तो कह सकते हैं कि इस वर्ष थोड़ा सा क्रोध बढ़ेगा, एंगर अनएक्सपेक्टेड बढ़ेगा, साथ ही साथ अपने इमोशंस को छिपाने की आदत भी इस वर्ष आएगी कि कोई उसका गलत फायदा ना उठाए, कोई उसको गलत ना समझे।
जी। हम्म। जी। हम्म।
इस भाव से इस वर्ष कुछ स्वभाव में परिवर्तन एस अक्षर वालों के लिए रहेगा। सपना जी।
जी, अब बात कर लेते हैं T अक्षर वालों के स्वभाव के बारे में कि कैसा उनका स्वभाव रहने वाला है।
देखिए, T अक्षर के लिए विशेष रूप से चंद्रमा के साथ साथ यह राहु प्रभावित है।
जी।
T अक्षर के लिए कहा जाता है, अगर आप याद करेंगी अपने आसपास अगर कुछ लोग होंगे अगर सपना जी, तो यह अक्षर जो है विशेष रूप से चंद्रमा के प्रभाव की वजह से इनके अंदर चंचलता बहुत होती है, स्थिरता नहीं होती है, इनका स्वभाव मन हमेशा चंचल रहता है और जो राहु का प्रभाव है वह कई जगहों पर गलत तरफ यह आकर्षित जल्दी होते हैं, गलत आचरण के प्रति आकर्षित होते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो 2024 जो है वह शनि का अंक है, तो ऐसे में शनि चंद्रमा की भी अच्छा युति नहीं मानी जाती, शनि राहु की भी।
हम्म। जी।
हालाँकि कहते हैं राहु शनि के अधीनस्थ रहता है, लेकिन क्योंकि राहु चंद्रमा का प्रभाव है तो शनि के साथ इस वर्ष इन लोगों को कुछ बड़ी विशेष रूप से मानसिक चंचलता की वजह से और अपने स्वभाव की वजह से कुछ बड़ी मुसीबत उठाना पड़ सकता है और कहीं ये गलत दिशा में भी भटकाव इनका हो सकता है स्वभाव रूप से।
हम्म। जी, आपने जो बताया कि एस और T अक्षर नाम वालों के लिए जो है स्वभाव को लेके अगर देखा जाए तो थोड़ी बहुत दिक्कतों का आपको सामना करना पड़ सकता है, इसलिए सावधान रहिए। स्वभाव के बारे में बात होगी, अब आते हैं हेल्थ पे, क्योंकि आपका स्वास्थ्य जो है ठीक है तो सब कुछ ठीक है।
बिल्कुल।
ये आने वाला नववर्ष इनके लिए कैसा रहने वाला है सर?
देखिए, सबसे पहले एस अक्षर वालों के लिए बात किया जाता है सपना जी।
हम्म।
एस अक्षर वालों के लिए अभी तक जो रहा है वर्ष, पिछला वर्ष जो 2023 की अगर हल्का सा ब्रीफिंग कर लें कि थोड़ा बहुत अप एंड डाउन इस स्वास्थ्य के लिहाज से रहा है, बहुत बड़ी मेजर इशू नहीं रहा है, लेकिन क्योंकि शनि का वर्ष है अब और शनि के वर्ष में विशेष रूप से एस अक्षर वालों के लिए सूर्य के प्रभाव में हल्का सा कुछ स्किन संबंधी या फिर विशेष रूप से देखा जाए तो बोन्स या ज्वाइंट से रिलेटेड कुछ ना कुछ दिक्कत या फिर थोड़ा बहुत मोच या फ्रैक्चर इत्यादि आना, इस तरीके का प्रभाव देखा जा रहा है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
इसके साथ ही सपना जी, थोड़ा बहुत एस अक्षर वालों के लिए अपने स्वास्थ्य को लेके इस वर्ष सतर्क रहने की, सतर्क रहने की जरूरत है।
हम्म। जी।
छोटी मोटी दिक्कतें आएँगी लेकिन उसको इग्नोर करने की जरूरत नहीं है, जो अब तक आप करते रहे हैं अब तक के वर्ष में, तो इग्नोर नहीं करना है, तुरंत उचित डॉक्टरी सलाह लेना है एस अक्षर वालों के लिए सपना जी।
जी। जी। जी, T अक्षर वालों के लिए कैसा स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो ये नववर्ष रहने वाला है?
देखिए, T अक्षर वालों के लिए शनि का वर्ष है और आप चंद्रमा राहु के प्रभाव में हैं।
जी। हम्म।
इस वर्ष आपको कुछ न कुछ मानसिक पीड़ा, मानसिक रूप से मनोरोग से संबंधित, और अगर पिछले कई वर्षों से अगर किसी मनोरोग से आप परेशान रहे हैं, उसमें कुछ आराम मिल गया था, तो इस वर्ष उसमें वृद्धि हो सकती है उस परेशानियों में, तो आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की जरूरत है।
हम्म। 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 जी।
इसके साथ ही विशेष रूप से न्यूरो से संबंधित और साथ ही साथ उदर रोग से यानी पेट के रोग से संबंधित भी समस्याएं इनको परेशान इस वर्ष करती हुई दिखाई दे रही हैं सपना जी।
हम्म। जी। जी। यानी कि इन दोनों को जो है काफी सावधान रहना है अपने स्वास्थ्य को लेके, स्वभाव को लेके। लेकिन अब आते हैं आपकी प्रोफेशनल लाइफ पे कि कैसा इनका प्रोफेशनल लाइफ रहने वाला है, नौकरी पेशे वाले लोगों के लिए क्या कुछ नया बदलाव लेकर आने वाला है, business जो करते हैं क्या वृद्धि होने वाली है इनके business में, या कुछ इन्वेस्ट ये करना चाह रहे हैं तो क्या कुछ नया साल जो है इनके बारे में कहता है।
देखिए, एस अक्षर वालों के लिए हमने कहा कि सूर्य और शुक्र के प्रभाव में रहते हैं, तो जो लोग मीडिया एंटरटेनमेंट इत्यादि क्षेत्र से हैं, कला के क्षेत्र से हैं, क्रिएटिव सेक्टर से हैं या लेखन इत्यादि के क्षेत्र से हैं, तो उनके लिए यह वर्ष बहुत अद्भुत रहने वाला है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
प्रभाव में वृद्धि होगी, पद में वृद्धि होगी, उनको धन भाव से भी इंक्रीमेंट इत्यादि मिल सकता है, प्रभाव बढ़ जाएगा, धन भाव भी बढ़ जाएगा।
हम्म। जी।
साथ ही साथ अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं तो इस वर्ष कहीं आपके मन से विपरीत, जहां आपको पसंद नहीं है उस सीट पर या उस स्थान पर ट्रांसफर इत्यादि भी मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
इस तरीके से एस अक्षर वालों के लिए अगर बात करिए व्यापारिक दृष्टिकोण से, व्यापारिक दृष्टिकोण से सपना जी, यह जो वर्ष है वह अप एंड डाउन लेकर आ रहा है।
जी। जी। हम्म। जी।
उसका कारण है सूर्य शनि का प्रभाव और साथ ही साथ शुक्र का।
हम्म।
सूर्य शनि का प्रभाव अति व्यय कराएगा, कहीं ना कहीं आपसे बेवजह के फिजूल खर्चे कराएगा, लेकिन शनि और शुक्र का प्रभाव जो है एस अक्षर वालों के लिए धन भाव में बढ़ोतरी कर रहा है।
हम्म। जी।
व्यापारिक दृष्टिकोण से अगर आप विस्तार करने जा रहे हैं, अगर आप अपने व्यापार की दिशा को बढ़ा रहे हैं, तो वहां भी लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है सपना जी।
जी। जी। जी, T अक्षर वालों के लिए क्या कुछ और students के बारे में भी आप बताइएगा कि अगर कोई स्टूडेंट नौकरी ढूंढ रहे हैं कॉलेज के बाद या फिर इधर उधर भटक रहे हैं कोई नौकरी के लिए, उनके लिए ये नया साल क्या कुछ लेकर आने वाला है?
देखिए, T अक्षर के लिए, T Alphabet के लिए हमने कहा कि चंद्रमा राहु से प्रभाव है और बहुत शब्द सही लिया आपने कि इधर उधर भटक रहा है।
जी। जी। जी।
T अक्षर वाले अक्सर भटकाव में रहते हैं, तो हर तरीके के भटकाव में रहते हैं, आने वाले प्रश्नों में उसका पूर्ण किया जाएगा।
हम्म। जी। जी।
लेकिन अगर आप विद्यार्थी हैं या फिर नौकरी इत्यादि की तलाश कर रहे हैं, तो सबसे पहले T अक्षर वालों के लिए सपना जी जो नियंत्रण करने की चीज है इस वर्ष, वह है मानसिक उनका भ्रम।
जी। जी। जी।
वह हमेशा शाम को कुछ और सोचेंगे, सुबह उनका लक्ष्य कुछ और होगा।
हम्म।
तो आप जब तक यह नहीं डिसाइड करेंगे, यह निर्धारित नहीं करेंगे कि मुझे बनना क्या है, मुझे करना क्या है, तब तक आप लक्ष्य की प्राप्ति नहीं कर सकते।
हम्म। जी।
दूसरा, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स इत्यादि की तैयारी कर रहे हैं तो मन आपका बहुत ज्यादा भ्रमित है, आप भटकाव में हैं, थोड़ा सा मन को एकाग्र करिए। एकाग्र करने के लिए गायत्री का जाप करिए, यह आपके लिए बेहतर होगा।
जी।
इसके साथ ही अगर आप विशेष रूप से गवर्नमेंट सर्विसेज में हैं और अब तक आपके उच्चस्थ अधिकारी या कलीग्स आपको परेशान कर रहे थे या आपको बेवजह सताया जा रहा था, तो अब आपको या तो नया स्थान मिल सकता है या फिर नए सीनियर वरिष्ठ अधिकारी का आना और उसका आप पर अति विश्वास करना और आपको पूर्ण रूप से सपोर्ट करना, यह आपको थोड़ा सा मुक्ति से मुक्ति दे रहा है परेशानियों से।
जी। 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 जी।
इसके साथ अगर व्यापारी बंधुओं के लिए देखा जाए सपना जी, तो व्यापारी बंधुओं के लिए इस वर्ष कोई नया निवेश करना वर्जित रहेगा, ना करिए।
जी। हम्म। जी।
और साथ ही साथ विशेष रूप से आपकी आदत है कुछ विवादित प्रॉपर्टी इत्यादि में पैसा लगाने की, तो वहां भी आप हाथ मत डालिए, मुसीबत बढ़ जाएगी आपकी।
जी।
यह विशेष ध्यान देना है सपना जी।
जी बिल्कुल, अभी आपने बात की प्रोफेशनल लाइफ को लेके, अब आ जाते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है हर किसी के जीवन में कि उनका जो है पर्सनल लाइफ बहुत अच्छा गुजरे, चाहे वो पति पत्नी का संबंध है या फिर पिता पुत्र का संबंध है और अन्य संबंध, चाहे वो ऑफिशियली आप देख लो या किसी तरह का तरीके का संबंध जो है इस वर्ष क्या कुछ बदलाव लेकर आने वाला है, क्या कुछ परेशानियां आने वाली है या फिर लंबे वक्त से जो झगड़े चल रहे थे वो चीजें अब सुलझने वाली हैं।
देखिए सपना जी, एस अक्षर वालों के लिए, S Alphabet वालों के लिए अगर बात किया जाए, ये तुक्का कहिए या शुभता कहिए कि आप अपने आप ही प्रश्नों का आधा जवाब दे रही हैं, क्योंकि शनि और सूर्य पिता पुत्र का संबंध रखते हैं और आपके प्रश्नों में ही आया कि पिता पुत्र का संबंध कैसा रहेगा।
जी। <laughs> जी। हम्म। जी।
तो जाहिर सी बात, अगर शनि और सूर्य का वर्ष प्रभाव मिल रहा है और साथ ही साथ आपके अक्षर में शुक्र का प्रभाव है, तो ऐसी स्थितियों में देखा जाएगा कि माता पिता बड़े भाई बहन के साथ इस वर्ष रिश्ते में थोड़ा सा नोकझोंक होगी, उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा।
जी। जी। जी।
लेकिन क्योंकि शुक्र का भी प्रभाव है तो ऐसे में देखा जाएगा कि एस अक्षर वालों के लिए, S Alphabet वालों के लिए इस वर्ष विशेष रूप से अगर आप देखेंगे तो इस वर्ष शुक्र के प्रभाव की वजह से सपना जी आपके प्रेमी भाव में, प्रेम संबंध भाव में, पति पत्नी के रिश्तों में, विशेष रूप से अगर आप नवविवाहिता हैं, नवविवाहित हैं, तो वहाँ पर संबंध प्रगाढ़ होंगे, मधुर होंगे, प्रेम बढ़ेगा, स्नेह बढ़ेगा।
जी। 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 जी।
और साथ ही साथ एक्स Alphabet वालों के लिए विशेष रूप से वह लोग जो प्रेम संबंधों में हैं और वैवाहिक बंधन में बंधना चाहते हैं, उनके लिए यह समय बहुत ही उपयुक्त रहेगा।
जी। जी। जी।
2024 के वर्ष में उनको नए बंधन में बंधने की शुभता मिल सकती है।
जी, T अक्षर वालों के लिए क्या कुछ जो है चीजें दिख रही है नव वर्ष में, जो आप कह सकते हैं कि love बर्ड्स के लिए ये नया साल क्या कुछ कहने वाला है, या फिर शादी करना चाह रहे हैं कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, घर वाले नहीं मान रहे हैं, क्या इस साल जो है कुछ खुशखबरी आने वाली है?
जी देखिए, T अल्फाबेट्स के लिए अभी पिछले प्रश्न में हमने सपना जी कहा था कि यह लोग भटकाव में बहुत रहते हैं।
जी। जी।
T Alphabet के लिए आप देखेंगे, चाहे लड़के हों चाहे लड़कियां, जो भी इसमें आप देखेंगे, ये कभी भी स्थिर संबंध में नहीं आ पाते हैं।
जी। जी।
उसका रीजन है कि इनका मन भटकता रहता है, चाहे कन्या हो चाहे पुरुष हो, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो।
हम्म। जी।
यहाँ पर आपको संपूर्ण रूप से देखने को मिलेगा चंद्रमा राहु के प्रभाव में मानसिक रूप से भटकाव रहता है।
जी।
लड़का हो या लड़की, दो महीने तीन महीने से ज्यादा ये, ये किसी एक रिलेशन में स्थिरता रख ही नहीं पाते हैं, तो इनके लिए बहुत बड़ा टास्क होगा इस महीने इस वर्ष में अपने संबंध को बचाए रखना।
जी। हम्म।
दूसरा, अगर आप वैवाहिक बंधन में बंधना चाहते हैं तो अभी रुकावटें इस वर्ष आ सकती हैं, क्योंकि शनि चंद्रमा का प्रभाव आ रहा है, वर्ष का शनि है और चंद्रमा प्रभावित आप हैं, तो विशेष रूप से इस वर्ष रुक जाइए।
जी। हम्म।
अगर करने भी जा रहे हैं, खुद भी डिसीजन लेने जाने हैं, तब भी रुक जाइए, तो हो सकता है कि आपका संबंध लंबा चल जाए, बच जाए।
जी।
लेकिन अगर आप नवविवाहिता हैं, नवविवाह आपका वैवाहिक तिथि इत्यादि डिसाइड हो चुकी है, क्योंकि मार्च, फरवरी, जनवरी से ही शादियां शुरू हो जाती हैं इनमें।
जी। जी। हम्म। जी।
तो अगर आप नवविवाहित हैं इस वर्ष में तो आप देखिए कि नए जोड़े हैं तो आपको थोड़ा सा अपने वाणी भाव पर और अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा और आप अपने चारित्रिक भटकाव को भी नियंत्रित करके रखना होगा, नहीं तो संबंध तार तार हो सकते हैं।
हम्म। जी। जी।
सपना जी।
जी बिल्कुल, अभी तक आपने जो है स्वभाव के बारे में बताया, स्वास्थ्य को लेके बताया, पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ को लेकर बात की। कहीं ना कहीं अगर ऑल ओवर देखा जाए तो दिक्कतें इनकी लाइफ में आने वाली है और इसके उपाय, इन दिक्कतों से छुटकारा पाने के लिए उपाय जो है हमेशा आपके पास होते हैं।
जी।
हमारे दर्शकों को भी बता दीजिए कि क्या कुछ ये उपाय कर सकते हैं अपने इन दिक्कतों से छुटकारा पाने के लिए।
देखिए, विशेष रूप से भगवान श्री गणेश को विघ्नहर्ता कहा गया है और हर कहीं ना किसी न किसी कार्य में इस वर्ष, क्योंकि शनि और यहाँ पर शनि चंद्रमा का प्रभाव आ रहा है T अक्षर में, एस अक्षर में शनि सूर्य का प्रभाव आ रहा है, तो विघ्न कहीं ना कहीं आएंगे, रुकावटें आएंगी।
जी। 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 जी।
तो ऐसी स्थितियों में आप दोनों के लिए, एस और T अक्षर के लिए सबसे अद्भुत और चमत्कारी उपाय है विघ्नहर्ता श्री गणेश को विशेष रूप से हल्दी की गांठ और दूर्वा, तीन या पांच साबुत गांठ हल्दी की, जो हमारे ग्रामीण क्षेत्रों में अक्सर प्रयोग किया जाता था सपना जी, अब तो पाउडर का प्रयोग कर रहे हैं केमिकल युक्त हम लोग, लेकिन सब, सब हल्दी की साबुत गांठें ले लीजिएगा और दूर्वा ले लीजिएगा।
जी। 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 जी।
जितनी गांठें हल्दी की हों, चाहे तीन हो चाहे पांच हो, उतनी ही दूर्वा के टुकड़े आप लीजिएगा और भगवान श्री गणेश को बुधवार को आप अर्पण करिएगा।
जी। जी। जी।
प्रणाम करते हुए ओम गण गणपतये नमः मंत्र का जाप करिएगा और प्रार्थना कीजिएगा कि हे प्रभु, 2024 इस नव वर्ष में मेरे जीवन से हर प्रकार की विघ्न बाधा को दूर करिए।
हम्म। जी।
आप देखेंगे कि इस प्रकार से आपके जीवन से हर बाधा दूर होगी और शुभता और मंगलमय आपके जीवन में होगा।
जी। जी धन्यवाद आचार्य जी, आपने बहुत अच्छे तरीके से समझाया हमारे दर्शकों को कि कैसा उनका नववर्ष रहने वाला है और जो दिक्कतें उनके जीवन में आने वाली है उसके लिए जो है उपाय भी आपने बताए। उम्मीद करते हैं कि हमारे दर्शकों का आने वाला नववर्ष मंगलमय हो। धन्यवाद।
नमस्कार।